हेलो, गुड मॉर्निंग, दोपहरी, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि अच्छे होंगे। और मेरा ब्लॉग को देखते हैं, इसके लिए मैं thank you कहती हूँ। और यदि आप लोगों को पसंद आता है तो लाइक, कमेंट और शेयर कर दीजिएगा। और जो नए हैं वे सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और मैं ये कहना चाहती हूँ, ये जो ब्लॉग है वो पहले का क्लिप है, तो आप लोग बने रहिएगा। आदिवासी कल्चर को मैंने दिखलाने की कोशिश की है, तो चलिए फिर आप लोग देखिए कि क्या मैं दिखला पाई हूँ या नहीं दिखला पाई हूँ। आप लोग कमेंट कीजिएगा और बतलाइएगा जरूर। हाँ, मैं अकेले हूँ और पूरे ब्लॉग में भी शायद अकेले ही रहूँगी। साहब आए थे लेकिन वो ड्यूटी के बाद आए थे, तो मैं उसे कहीं भी कैप्चर नहीं की हूँ।
पानी आंबा डहुरा रे सलय सला। में पानी आंबा डहुरा रे सलय सला।
जिस तरीके से कि आप लोग देख रहे हैं कि दरवाजे के दोनों तरफ खड़े हैं, सैनिटाइज़र, स्वागत के लिए आम पत्ता और कांसा का लोटा में पानी, फूल, आग और गीत संगीत के साथ। यदि ये कोरोना काल नहीं होता तो लोग नाच करके एक दूसरे को परिचते, लेकिन कोरोना काल होने के कारण खड़े होकर के सरातियों की स्वागत की जा रही है। मतलब कि आज लड़की पार्टी वाले लड़के पार्टी में आए हुए हैं। इसे लोटा घुरौनी कहा जाता है। लड़की की तरफ लोटा पानी, लड़के की तरफ लोटा घुरौनी होता है। तो फिर आप लोग बने रहिए और देखिए कि किस तरीके से इन सरातियों की स्वागत होती है। तो आप लोग फिर बने रहिए। पूरे ब्लॉग में आप लोग बने रहिएगा। मुझे लगता है शायद आप लोगों को अच्छा लगेगा। हमारा कल्चर को भी जानने का, जो हमारे आदिवासी वे तो जानते ही हैं, लेकिन जो नहीं जानते हैं शायद उनको अच्छा लगे, है ना। तो ये जो भीड़ है जो दिखाई पड़ रही है ज़्यादा संख्या में, वे सराती हैं, मतलब लड़की पार्टी हैं, और बाएं तरफ जो है वे आ, लड़का पार्टी हैं। तो आप लोग ये मत कहिएगा कि बहुत कम है, ऐसी कोई बात नहीं है, और भी संख्या में लोग हैं, लेकिन लोकल होने के कारण इधर उधर हैं, है ना। तो बाएं तरफ में लड़के पार्टी वाले लोग बैठे हुए हैं। तो इधर जो आप लोगों को सारे लोग नज़र आ रहे हैं, तो ये सब लड़का पार्टी वाले लोग हैं, है ना। और लड़का को दिखाने के पहले कुछ कुछ तैयारियां की जाती हैं, जैसे लड़के को तैयार किया जाता है, उसको अभी पगड़ी बांधा जाएगा, पगड़ी बांध के निकाला जाएगा, तो उसी की तैयारी में सारे लोग स्टेज पर हैं। और जो सराती लोग आए उनका स्वागत भी चल रहा है, तो मैं म्यूट कर दी हूँ और वॉइस ओवर कर रही हूँ, इसलिए ये सब बात मैं बात मैं बतला रही हूँ। और अब देखिए लड़की पार्टी के कुछ मुख्य सदस्य सामने हैं और उनके द्वारा सभी सरातियों की स्वागत की जा रही है।
बटे कैसन कैसन हमर बटे कैसे में सलाम सलाम रे मान के रे मन के सलाम करीला सलाम सलाम रे मान के। हरी में रोपे गए हम प्रेम की बारी में, रोपे गए हम प्रेम की बारी में। से प्रेम किया, प्रेम की बारी में रोपे गए हम प्रेम की बारी में।
दूल्हे की तैयारी हो रहा है ना, फेटा बांधने तो नहीं जानते हैं हम। असली दूल्हा नाना जी हैं, हाँ है ना। ये दूल्हा बाबू हैं।
और ये जो है वो दूल्हे बाबू के दादाजी हैं, तो एक मजाक के तौर पर इन्हें लाया गया है और ये बहुत यही दिखलाना चाह रहे हैं कि दूल्हा बाबू बहुत खुश हैं, है ना। और गाना बज रहा है और वो मस्त मद मस्त नाच रहे हैं। तो आप लोग बने रहिएगा पूरे ब्लॉग में। और आगे देखिए दूल्हा बाबू उनके जो संग रहते हैं, सबकी तैयारी हो गई, सबकी पगड़ी बंध गई है और अब इन्हें भी लाया जाएगा। और जिस तरीके से कि देख रहे हैं दूल्हा बाबू लोगों की तैयारी हो गई है और सर्वविदित मतलब कि सारे लोग इस गाना को जानते हैं, उतर हे आत्मा सृजनहार गाने के साथ अभी इन्हें स्टेज पर लिया जाएगा।
आत्मा सृजनहार, अपने लोगों को दर्शन दे।
आत्मा सी भर जाए,
जो आत्माएं तूने सृजी, तू कहलाता है दिलासा, सर्वोच्च ईश्वर का कृपादान।
और दूल्हा बाबू सबको बैठा दिया गया है और वहीं बगल पर पंचों की बैठकी शुरू होती है। ये आदिवासी समाज का रिवाज है कि जो भी शादी के पहले जो भी फैसलाएं होती हैं, रीति रिवाज होते हैं, वे पंछी उसे करते हैं। उसके बाद ही गिरजा में शादी पादरी चाहे फादर देते हैं, तो उसी की तैयारी हो रही है। और आदिवासी समाज में जो बेटी के बाप होते हैं, चाहे उनके जो रिश्तेदार होते हैं, उनको सम्मान दिया जाता है। वो जो पैसा गिन रहा है, आप लोग ये मत बोलिए कि दहेज है, नहीं, बेटी के पिता को सम्मान दिया जाता है बेटे के पिता की ओर से कि आपने अपनी बेटी को इतने दिनों तक आ, पाला पोसा, तो उसके लिए इज्जत एक दी जाती है। ये दहेज नहीं है। हमारे समाज में ये इस तरीके से होता है, तो आप लोग भी जानिए इसे। और अब सारी प्रोग्राम ख़त्म हो गया और अब ये लोग जो हैं एक दूसरे को पगड़ी बांधेंगे और एक दूसरे को सम्मानित करेंगे। लेकिन पगड़ी बांधने के पहले इन्होंने फैसला किया कि लड़के को पहचाना जाए। और अभी देखिए उनकी एक्टिविटी कि किस तरीके से दूल्हा बाबू को ये लोग खोज रहे हैं कि असली दूल्हा बाबू कौन है, लंगड़ा तो नहीं है, अंधा तो नहीं है, काना तो नहीं है। तो थोड़ा एक मजाक के लहजे पर मतलब कि किया जाता है, तो वही चल रहा है। देखिए किस तरीके से कर रहे हैं आप लोग, देखिए खुद देखिए, है ना। और अभी पैर सबको भी हिला हिला के देखेगा लोग कि लंगड़ा तो नहीं है, चल सकता है ना सही तरीके से, दांत भी गिनता है, मतलब एक मजाकिया रूप हो चलता है यहाँ पर, ठीक है।
बढ़िया
अब दुल्हा बाबू को फाइनली ये लोग पा गए हैं और उनका मतलब कि पगड़ी बांधा जा रहा है, तीनों को बांधेगा ये लोग, है ना। और अब जो है वो अपने सामर्थ्य के हिसाब से लड़का और लड़के के दोस्तों से लोग, लड़का को तो, दुल्हा बाबू को तो लोग कुछ भेंट देंगे और साथ ही जो आजू बाजू बैठे उनको भी कुछ कुछ दक्षिणा तो मिलता ही है, दक्षिणा नहीं कहना चाहिए, कुछ पैसे मिलते हैं, है ना। तो देख लीजिए, ठीक है ना। पंचों के द्वारा दुल्हा बाबू मिल गए थे और उनकी पगड़ी बंधाई हो गई और वे पुनः अपनी जगह पर चले गए। और अब वे एक दूसरे, मतलब कि कहना चाहिए लड़का पार्टी लड़की पार्टी एक दूसरे की पगड़ी बांधेंगे और सम्मान, एक दूसरे को सम्मान देंगे, माला पहना के फूल खोसाई करके। ऐसे तो सरसों तेल भी लगता था, लेकिन कोरोना लेकर के वो सरसों तेल वाला जो नेग है वो नहीं हो रहा है। तो इस तरीके से एक दूसरे को लोग सम्मान देते हैं, इज्जत करते हैं, है ना। और पहले हड़िया मिलता था, लेकिन अभी हड़िया नहीं है, तो हड़िया के जगह में इनको कोल्ड ड्रिंक्स मिलेगा, देखिए रखा हुआ है, है ना। तो कोल्ड ड्रिंक्स देंगे, समझिए। एक दूसरे को पगड़ी बांधने, माला पहनाने, फूल खोसी करने के बाद आ, एक दूसरे से मिले ये लोग आपस में। उसके बाद अब इनकी बैठकी शुरू हुई। जो बोले पहले ज़माने में लोग हड़िया पीते थे, तो अभी कोल्ड ड्रिंक्स चलेगा। कांसा का थाली, कांसा का लोटा और कांसा की कटोरी को ही पहले शुभ माना जाता था, उसी को ख्याल में रखते हुए अभी भी इस प्रचलन को जारी रखा गया है। और आप लोग खुद से देखिए कि कांसे की कटोरी है जिसमें कि कोल्ड ड्रिंक्स परोसा जा रहा है, हड़िया तो नहीं है, है ना। हमारे समाज में हड़िया का बहुत ज़्यादा प्रचलन है, सभी लोग जानते हैं इसे। एक तरफ पंचों की बैठक अपनी चल ही रही है, तब तक दूसरे तरफ दुल्हा बाबू की मुंह दिखाई शुरू हो गई है। और जो लड़की पार्टी के अपने रिश्तेदार होते हैं, वे अपने सामर्थ्य के अनुसार, अपनी इच्छा के अनुसार लड़का को कुछ देते हैं, गिफ्ट देते हैं कहना चाहिए, है ना। और जो लड़का के साथ जो बैठा हुआ रहता है उनको भी कुछ कुछ आ, हाथ में दिया जाता है, क्योंकि खाली तो नहीं रखा जा सकता है ना। तो इस तरीके से हमारा जो रीति रिवाज है वो चलता है। और कहना चाहिए एक तरह से छेका, जैसे कि दूसरों के समाज में जो छेका होता है उसी तरह से हमारे आदिवासी कल समाज में लड़के की छेकाई हो जा रही है। इसके बाद अब लड़का जो है वो बिल्कुल बंध जाएगा और अब इसकी कहीं और दूसरे जगह शादी ब्याह का कोई चर्चा नहीं होगी। ये एकदम से उस लड़की के नाम का अब ये हो गया है ना। तो इस तरीके से चलता है हमारे समाज में, आप लोग भी इसे देख लीजिए।
अरे।
और लगभग सारे प्रोग्राम ख़त्म हो चुके हैं और ये खाने की थालियाँ सजी हुई हैं, आप लोगों को दिखाई पड़ रहा है। और इधर में खाने सजे हुए हैं, है ना। सारा प्रोग्राम हो चुका है और वहाँ से पंचों के द्वारा ऐलान कर दिया गया है कि अब यही असली दूल्हा बाबू है। तब शुरू हुआ फिर से एक बार लड़की के जो रिश्तेदार होते हैं, उनके जो फैमिली मेम्बर होते हैं, उनका फिर से एक बार स्वागत किया गया, फूल माला दी गई, है ना। और हम लोगों में बहुत सारा चीज़ किया जाता है, पाउडर वगैरह भी लगाया जाता है, ना दिखाई वो सब नहीं हो रहा है, लेकिन फुल खोसी का काम हो रहा है। तो वही सब प्रोग्राम अभी चल रहा है। जो स्पेशल लोग थे उनके लिए मुकुट दिया गया, माला दिया गया और कान में दिया गया। और इधर देखिए सबके खोसा में फूल खोसा गया है, इसे ही फूल कोसी कहा जाता है। और इसके साथ ही पाउडर और ऐना भी होता था, लेकिन पाउडर ऐना का अभी कोरोना काल में ये सब चीज़ बंद है। आप लोग भी देखिए, ठीक है ना। बहुत कम जगह ऐसा है जो इसका अपनी आवाज़, क्योंकि बहुत ज़्यादा हो हल्ला हो रहे थे, इसलिए मैं अधिकतर जगहों पर मैं वॉइस ओवर कर दी हूँ। तो अब सारे प्रोग्राम हो जाने के बाद फिर वही हड़िया बांटा जा रहा है, यानी कि हड़िया की जगह में कोल्ड ड्रिंक्स दी जा रही है और उन्हें मेहमानों को सम्मानित किया जा रहा है। तो आप लोग खुद से देख लिए, है ना। शादी हो, पार्टी हो और खाने की टेबल ना दिखाया जाए, ऐसा संभव नहीं हो सकता। सारे लोग जानते हैं कि शादी पार्टी वगैरह में क्या-क्या मिलता है, तो आप लोग खुद से देख लीजिए। पूड़ी, दाल, चावल, पुलाव, तड़का, मिक्स्ड वेज, चिकन, है ना, ये सारी चीज़ें थी। और इन सब चीज़ों को पचाने के लिए हम्म, आ, क्या बोलता है उसको, पापड़ और साथ में गुलाब जामुन भी थे, ठीक है ना।
खाना वगैरह हो चुका था और हम लोग फुर्सत के पल पे बैठे हुए थे। यही वो मेरी छोटी ननद हैं, है ना। और खाना वगैरह खाने के बाद हम लोग सब गपशप कर रहे थे, क्योंकि इतनी आवाज़ थी कि कुछ सुनाई नहीं पड़ता, इसलिए मैं म्यूट करके मैं वॉइस ओवर कर दी हूँ। तो हम लोगों का आपस में गपशप अभी चल रहा है। और ये जो दिखलाई पड़ रही हैं, जो मास्क लगाई हैं, वो उस मैया की माँ है। तो मैं बोली कि आप थोड़ा मास्क उतारिए, क्योंकि मेरे कैमरे में आप नज़र नहीं आ रहे हैं। तो यही सब कुछ फैमिली गपशप चल रहे थे, है ना।
सबको हाय, और इनके चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिएगा। कमेंट करना मत भूलिएगा। कमेंट करिएगा तो पता चलेगा कि हाँ कितना मेहनत कर रहे हैं हम लोग। और लाइक करिएगा तो मन करेगा आगे और वीडियो बनाने का।
सही बात है, है ना।
हाँ, तो सपोर्ट करिए।
तो सपोर्ट,
हाँ, सपोर्ट करिए।
और इस अंतिम प्रार्थना के द्वारा सरातियों की विदाई हो गई और सारे लोग एक दूसरे को जय जीशु कह रहे हैं, नमस्कार कर रहे हैं और एक दूसरे से विदाई ले रहे हैं। इस अंतिम आग के रस्म के साथ ही जो मेहमान होते हैं उनकी विदाई दी जाती है। हमें लगता है सब जगह ऐसे ही होता है।
जगह में या जगह में जगह में समधि समधन समधन सबके जगह में करबे सब। चलो चुपचाप बैठल।
यदि आप लोगों को पसंद आता है तो लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा, और जो नए फ्रेंड्स हैं वे सब्सक्राइब कर दीजिएगा ज़रूर से, है ना।